क्या काराकाट में EVM का खेला हो गया है पवन सिंह के खिलाफ? हुआ क्या है वो हम आपको समझाते हैं। अब देखिए, मीडिया में तो आप देख ही रहे होंगे किस तरीके से पवन सिंह प्रचंड बहुमत से जीत रहे हैं। इतना ही नहीं, फोन करके भी काराकाट में पता कीजिए तो वही पता चलेगा कि पवन सिंह जीत रहे हैं, या फिर पर्सनली आप ग्राउंड पे भी चले जाइए तो वही दिखेगा कि पवन सिंह ही जीत रहे हैं।
तीनों में पवन सिंह मेरे हिसाब से अभी भारी चल रहे हैं।
हमको ये बात समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर मीडिया वाला के पास कौन सा डाटा चला जा रहा है जिसमें पवन सिंह को भारी बहुमत से हरा रहे हैं ये लोग। नहीं नहीं, आप जाके एग्जिट पोल देखो जिसमें पता चलता है कि चालीस हजार वोट भी पवन सिंह को नहीं आ रहा है, बीस तीस हजार में निपट जाएंगे और वो भी उनके बीवी के संघर्ष की वजह से आएगा। और ये सब चीज देख के पवन सिंह के फैंस को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है कि आप लोगों को तो चार तारीख को पता चलेगा। लेकिन कुछ लोग इस चीज को भी लेकर नाराज हैं, जैसे उनको लग रहा है कि नहीं कुछ EVM में खेला तो नहीं हो गया है, नहीं नहीं इतना अंदर का जानकारी कैसे हो गया इन मीडिया वालों को। खैर, इस पर आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट करो। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Manish Kahyap के बारे में। ये लोग इंटरव्यू दे रहे थे मीडिया में। होता ये है कि बात करते करते ये लोग बात करते हैं क्या पवन सिंह को तो तीस हजार वोट मिलना बहुत ज्यादा मुश्किल का चीज है। इतना ही नहीं, Manish Kahyap तो यहां तक कह देते हैं कि देखो भैया पवन सिंह गेम में ही नहीं है, वो तो उसी दिन आउट हो गए थे जिस दिन इलेक्शन हुआ था। अब मामला बस दो ही लोगों के बीच में बचा हुआ है, उपेंद्र कुशवाहा और राजा राम में। अब जहां डीप समझना है कि ये इलेक्शन में कैंपेनिंग के अलावा भी कोई खेला होता है क्या जो सिर्फ पार्टी ही करती है, पार्टी ही जानती है? क्योंकि हमको जहां तक लगता है Manish Kahyap का ग्राउंड रिपोर्ट भी तो यही कह रहा था कि पवन सिंह चुनाव जीत रहे हैं,
कौन जीत रहा है काराकाट से सांसद कौन?
पवन सिंह जीतेंगे।
पवन सिंह।
फिर Manish Kahyap ऐसा कैसे कह सकते हैं?
राजा राम और उपेंद्र कुशवाहा, लड़ाई जो है दो ही लोगों के बीच में।
यही दोनों के बीच है।
पता नहीं यार, media, exit poll, Modi and team, alliance और पता नहीं किस किस चीज के षड्यंत्र से कैसे जीतेंगे काराकाट में पवन सिंह। खैर, आप लोग पवन सिंह की हिम्मत को बढ़ाने के लिए इस वाले वीडियो को लाइक तो कर ही सकते हैं, एम करते हैं दस हजार लाइक का। अब देखिए, एग्जिट पोल में आप ये देख रहे होंगे कि पवन सिंह चुनाव हार रहे हैं और बहुत गंदे तरीके से हार रहे हैं। जानते हैं ये क्यों किया जा रहा है? देखिए, ये बात सिर्फ पवन सिंह के लिए नहीं है, ये बात विपक्ष उठा रहा है, लेकिन आप पवन सिंह के वोटर हैं, फैन हैं, इसलिए आपको भी ये समझना जरूरी है। और वो क्या है सो हम आपको बताते हैं। देखिए, एग्जिट पोल में पवन सिंह को इसलिए हराया जा रहा है ताकि वहां पे दबाव बनाया जा सके, वहां पे मनोवैज्ञानिक चीजों को इंप्लीमेंट किया जा सके कि अरे पवन सिंह चुनाव हार रहे हैं, ओरिजिनल में भी हार गए तो क्या हो गया। और इस चीज को विपक्ष किस तरीके से आवाज उठा रहा है वो बस आप पवन सिंह के वोटर और फैन समझ के इसको देखिएगा, बाकी इंडिया का मैटर छोड़ दीजिए।
ये एग्जिट पोल मैनेज किया है और ये जो आंकड़े हैं और जो वास्तविक परिणाम आने वाले हैं चार तारीख को, ये ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। एक दिन पहले, दो दिन पहले चुनाव के नतीजे आने के दो दिन पहले निवर्तमान गृहमंत्री सारे डेढ़ सौ डीएम और कलेक्टर से बात करते हैं। क्यों इन्होंने बात की?
तो ये सब दबाव लगा रहे हैं, एक माहौल पैदा कर रहे हैं कि हम आने वाले हैं, हम आने वाले हैं, हम आने वाले हैं।
चलिए, इतना exit poll exit poll exit poll हो रहा है तो आपको ग्राउंड रिपोर्ट भी दिखा देते हैं। और ये ग्राउंड रिपोर्ट जो है वो धीरज का है। धीरज कौन है हम आपको बता दें, वो लोकल क्षेत्र के पत्रकार हैं जो एकदम ग्राउंड जीरो से वास्तविकता जानते हैं। हाँ, इनको एबीपी न्यूज पे बुलाया गया था और ये क्या तगड़े तरीके से हर एक जिले को एक्सप्लेन करके बताया कि पवन सिंह को कहाँ कितना वोट मिलेगा। और उसमें साफ देखा जा सकता है कि भाई साहब ग्राउंड का स्थिति पूरा एकदम अलग है और पवन सिंह वहां पे जीत रहे हैं।
नगर में पवन सिंह का लीड मार्जिन अभी जो ग्राउंड पे दिख रहा है और जितना हमने बात किया, ये तीस से पैंतीस हजार तक का हो सकता है।
पैंतीस हज़ार लीड कर रहे हैं नवीनगर में।
हाँ,
लेकिन फिर भी इनको भी कुछ शक संदेह तो था, इसलिए ये भी कहते हैं कि नहीं, इंतजार चार तारीख का कीजिए, क्योंकि ये सब रिपोर्ट पर उतना भरोसा नहीं कर सकते हैं।
बाकी तो चार जून को।
आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कमाई के बारे में। लेकिन कमाई से पहले बर्बादी के बारे में जान लीजिए। इस चुनाव में सबसे ज्यादा किसी का पैसा लूटा गया है, सबसे ज्यादा अगर किसी का पैसा बर्बाद हुआ है तो वो एक सिंगल इंसान है और वो है पवन सिंह। बाकी सब लोगों का फायदा ही फायदा ही फायदा हुआ है। किसका किसका हुआ है वो हम आपको बताते हैं। सबसे पहले मीडिया संस्थान का, बाप रे बाप, पैसा का भरमार लगा दिया पवन सिंह के नाम पे। इतना ही नहीं, bhojpuri के सुपरस्टार भाई साहब, कोई दुश्मन भी है ना पवन सिंह का, तो वो गाना गा रहा है अब पवन सिंह जिंदाबाद, अब पवन सिंह के वोट देके जिता था। कल तक गाली दे रहे थे और आज पवन सिंह के नाम से जब पैसा कमाने का बारी आया तो सब पैसा के सपोर्ट में गाना गा गा के लाखों रुपया डॉलर के माध्यम से कमाए। इतना ही नहीं, खेसारी लाल यादव तो गजब का भौकाल बनाए, भले पैसा नहीं लिए हो लेकिन करोड़ों रुपया खर्चा हो जाता। जितना काराकाट में भौकाल बना के गए हैं उतना अकेले भौकाल बनाने में तो वो भौकाल बना। और एक ग्रुप और है, और वो ग्रुप है जो सबसे ज्यादा पैसा कमाया है, मतलब पवन सिंह जितना बर्बाद हुए हैं ना उसका 50% अगर कोई पैसा कमाया है तो वो छोटा सा ग्रुप है जिसके बारे में हम वीडियो बनाएंगे चुनाव के बाद, रिजल्ट रिजल्ट आ जाता है तब। लेकिन उससे पहले आप नीचे कमेंट कर सकते हैं कि वो ग्रुप कौन है जो सबसे ज्यादा पैसा कमाया है।
इस चुनाव में कितना माल उठाया है।
आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं डिंपल सिंह के बारे में। नहीं नहीं, कल तक तो ये पवन सिंह के साथ एकदम रहती थी चिपक के, और इतना ही नहीं सबसे क्लोज फ्रेंड के लिस्ट में अगर पवन सिंह के कोई आए तो वो डिंपल सिंह ही थी। लेकिन ऐसा क्या हुआ जिसके वजह से डिंपल सिंह एक दिन चुनाव प्रचार में नहीं दिखी और ना ही उनका किसी भी तरीके से कोई प्रतिक्रिया आया। तो दोस्तों इसके तीन कारण थे। सबसे पहले तो कुछ पर्सनल था जिसके बारे में हम डिस्कस नहीं करना चाहेंगे। फिर थोड़ा सा आगे बढ़िए तो आपको पता चलेगा कि डिंपल सिंह जो है bhojpuri फिल्म इंडस्ट्री में वो कीर्तिमान कीर्तिमान वाला काम की है कि अगर खुदा न खास्ता चली आती काराकाट में तो पवन सिंह ए लेखा जीतने वाले हैं चार लाख वोट से, तो वो जीते दस लाख वोट से।
क्या बात कर रहे हैं?
तीसरा कारण है वो आजकल केदारनाथ घूम रही हैं, हाँ पूजा पाठ में चार धाम यात्रा कर रही हैं तो उसमें भी ज्यादा व्यस्त है, इसलिए ये चुनाव प्रचार में नहीं आई।
आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पटना हनुमान मंदिर के बारे में। क्या मस्त काम वहां पे शुरू हुआ है, इसको सुन के आपका भी दिल एकदम खुश हो जाएगा। अब रात्रि में भी जरूरतमंद और गरीब लोगों के खाने की उत्तम प्रबंध जो है वो हनुमान मंदिर ट्रस्ट द्वारा कर दिया गया है और इसका शुरुआत हो भी चुका है। तो आप कभी भी पटना जाइएगा तो हनुमान मंदिर में गरीबों के लिए सहयोग जरूर कीजिएगा। फिलहाल अभी कुछ नहीं कर सकते हैं तो कमेंट में जय हनुमान तो जरूरी लिख दीजिए। चलो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपके पास अगर कोई न्यूज है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भेज सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरीके से अपडेटेड रहने के लिए।